tuvakot नेक्स क्रिशन है जन्सादरन की भाशा में लोग- क्रियां से हें जो केंड्री राज्य तथा इस्थाने सरकारों की कारेपली का शक्खाँ दौरा संपाधित की जाती है लोग- प्रिशाषन की उपिक्टी परिभाशा किसके दौरा दे गई तो यह जो परिभाशा थी जिसमें कि वो करेपलिका शखाओं की बात कर रहे थी ये परिभाशा वर्बट सायमन ने दी है whenyr Simon की परिभाश आये चोहत्तरवे सविदान संशोदन अदीनियम में नगरपालिका संस्थाओं की त्वारा संपाधित किये जाने वाले विश्यों का प्रावधान है चोहत्तरवे सविदान संशोदन यानि की जो नगरिये जो संस्था हैं उनकी विश्यों का प्रावधान कौन सी सुची में है नेक्स्ट है Great Britain में संसदिया आयुक्त की विवस्था किस वर्ष से प्रभावशाली हुई संसदिया आयुक्त की विवस्था ये हुई थी 1967 से ये क्योशन कई बार आ चुका है नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा एक नियंत्रन के छेत्र को प्रभावित करने वाला नवीन कारक नहीं है नवीन कारक है ना span of control जो होता है तो स्वचालन, automation, technique of supervision, process of communication and information revolution या use of specialist विशेश्यक्यों का उप्योग तो नवीन कारण इन में से कौन सा हो जाएगा techniques of supervision क्योंकि जैसे जैसे technology बढ़ी है तो जो techniques हैं supervision की वो बढ़ती जा रही है तो जो span of control है उसका जो area है वो बढ़ता जा रहा है क्योंकि technology के उप्योग से जो अनियंत्रन का छेत्र है वो प्रभावशाली हो गया है निमने में से कौन सा एक France का सर्वोच प्रशाशनिक नियायले है France की बात करें तो हम जानते हैं वाँ administrative tribunals होते हैं प्रशाशनिक नियायले होते हैं तो प्रशाशनिक नियायले होते हैं तो प्रशाशनिक नियायले में सर्वोच प्रशाशनिक नियायले कौन सा है राज्य परिशद नाम है उसका Council of State Next है निमने कितने से कौन सा एक सुमेलित नहीं है न मेश नहीं है व्यवस्था उपागम डेवेडिस्टन ने दिया था क्या हाँ व्यवारवादी उपागम हरवर्ड साइमन पिल्कुल सही है Structure Functional Frank Marini ये गलत है Ecology Rix ये भी सही है तो Third जो हो जाएगा वो गलत है लोकनीती निर्मान की सही क्रमिकता की पहचान कीजिए जब Policy Making किया है जाता है तो उसका जो Sequence होता है वो क्या होता है Putting Problem on Policy Agenda Identification of Public Problem Formulation of Public Proposal to Deal with Problem Making Policy Decisions तो क्या Sequence रहेगा इसमे इसमें Sequence रहेगा सबसे पहले आ जाएगा जो समस्या है उसकी पहचान की जाएगी Identification of Public Problem फिर उसके बाद में क्या आएगा समस्या को Policy Agenda में रखना है उस समस्या को ए हो जाएगा फिर उसके बाद में आएगा Formulation of Policy Proposal और Last में आएगा Policy Decision तो तीसरा इसका सही हो जाएगा BACD निमने में से कौन सा एक लोक निती के सफल क्रियानवेन है तू सही उपाए नहीं है implementation या execution के लिए Public Policy के सही कौन सा नहीं होगा क्रियानवेन है तू उप्यूक्त योजना का निर्मान करना प्रभावित हित समों की सहभागीता नहीं होना उप्यूक्त संसादनों की उपलब्दता सुनिश्यत करना सहभागी प्रबंदन पर बल देना तो तीसरा जो है वो गलत हो जाएगा ना की सब सही है क्योंकि उसमें negative word है लोगों की इच्छा समाज कारिस्तल परिवारम मेत्री समो के सम्मान यह मं पैचान प्राप्त करने की रहती है इस इच्छा को कहा जाता है क्या कहते हैं इस इच्छा को जो चाहते हैं कि उनको सभी जगे सम्मान मिले, आदर मिले और हमने मैसलो की उस थियोरी में देखाता तो उसे कहते हैं Esteem Needs यह जो हिंदी में इसका translation किया गया है आदर भाव के आउशकता वो मुझे सही नहीं लग रहा वाकि English में हम देखे तो Esteem Needs है इसका answer तो next निम्निकित में से कौन सा Gestalt के अधिगम सिध्धान्त के अंतरगत निर्धारत प्रात्मिक कारकों के समों में नहीं है primary factor that determined grouping under gestalt theory of learning तो इसमें से हो जाएगा genetics अनुवान शिकी वो नहीं है next है भारतिय दूर संचार अधिकरन ट्राए के बारे में निम्न पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चहन कीजिए इसकी स्थापना 1999 में हुई यह दूर संचार उप्भकताओं के हितों का संरक्षन करता है यह दूर संचार के सम्मर्धन के लिए स्थतियां तयार करता है वैश्वी कृप से भारतिय दूर संचार को अग्रणी भुमिका के लिए तयार करता है तो इसमें जो तीन है वो सही है ए गलत है तो B, C, D इसका सही होगा ए गलत है इसका लोक सेवा का अधिकार कानून बनाने वाला प्रथम राज्जी कौन सा है लोक सेवा का अधिकार कानून मनाने वाला प्रथम राज्जी है मद्धि प्रदेश रिमन में से कौन भूत पूरू मुख्य निर्वाचन आयुक्त नहीं रहे हैं तो इसका फोर्थ हो जाएगा प्रदीप चामुला जी नहीं रहे हैं नेक्स्ट है रिमन में से कौन सा सिध्धान्त लोक निती के बारे में जंता को निश्क्रिय उदासीन एवं सूचना हीन मानती है कौन सा सिध्धान्त कहता है कि जंता निश्क्रिय होती है तो वो सिध्धान्त है अभिजात का सिध्धान्त एलाइट थियोरी अभिजात ने मानो किसे एक से मानो संबन सिधान संबन देते हैं, मानो संबन सिधान कौन से तेयोरी से संबन देते हैं, अनुपचारिक संगठन, informal organization, नेक्स्ट है, निमनमें से कौन सा प्रशाशन पर कारे पाले का नियंतरण का तरीका नहीं है, व्यापक कानून के अंतरकत निती का आचरन सहीता का प्रवर्तन, तो हम सभी जानते हैं कि इसमें जो अंसर होगा, वो नीती का अधिनियमन, ये हो जाएगा, वो ये इनका तरीका नहीं है, बाकि सारे हैं, नेक्स्ट हो जाएगा, तो नात्मक लोगपर शाशन में निमने में से कौन सी प्रवर्ति को रिक्स द नुभव मुलक, मध्य एकाई से सिद्धान नर्मान, विशिष्टा से सामने पर रखता, गैर पारिस्टिति के से पारिस्टिति के हैं, तो जो सैकी ने वो गलत है, बाकि तीनों सही है, रिक्स के द्वारा बताएगे, शिक्षा प्रणाली, उपागम की आगम उप्रणाली निमन में से कौन सा सम्मिलित है, इन्पुट, शिक्षा की बात करें, तो इन्पुट क्या होंगे, अप्रोच इस कुरिकुलम, मैथर्ट्स, स्ट्रडिजी, तो कौन सा सम्मिलित होगा इन्पे से, चारों में से, तो शिक्षा की बात करें, तो हम जानते हैं, कि जो चरिया, next, अभीक्रमिक अधीगं, निमने कितमे से किस सिध्धान्द पर आधारी तो अभीक्रमिक, क्रमित अधीगं, प्रोग्रामड लर्निंग, ये अच्छली क्योंकि स्कूल लेक्चर का पेपर था, तो इसके इसलिए बस में लर्निंग एड था, इसलिए यहाँ पर इसक which of the following is not correct regarding development administration विकास प्रिशाशन के लिए कौन सा सही नहीं होगा action oriented time oriented goal are efficiency its goal are efficiency in economy and it is flexible अब कौन सा सही नहीं होगा तो कौन सा सही नहीं होगा इसके लिए 3 क्योंकि विकास प्रिशाशन का goal efficiency और economy नहीं है ये action oriented है time oriented है और flexible है निक्स है प्रत्या योजन के बारे में निम्न में से कौन से कथन सही है प्रत्या योजन नीचे से उपर होता है उपर से नीचे होता है समस्तरी होता है भाई एक भी बगल की और भी होता है तो प्रत्या योजन कितनी तरह का होता है डेलिगेशन जो होता है वो कितनी तरह का हो विकास की दर भिन्ने व्यक्तियों के लिए भिन्न होती है विकास निश्यत करम या स्वरूप का अनुसरन करता है तो इसमें जो सैके ने वो गलत है मैं देखी रहा है कि विकास की कोई देशा नहीं होती है इसमें से कौन सी एक उपागम हर्बर साहिमन द्वारा उनकी वारवादी बेह बीहेवियरल अप्रोश था पर साहिमन का निम्में से कौन सा टॉल्में द्वारा प्रदत चिन्न सद्धान का मुख्य विचार एंप्रसारिस संप्रत्य नहीं है फॉलाइं इस नॉट दे में थॉट एंड कंसेप्ट वो प्रफोगेटिड बाइटॉल्मेंस साइंस तॉल्मेंस थ्यूरी तो इसका अंसर हो जाएगा थड़्वर्बल-RVS-Non-verbal Learning का क्योश्यन है मेच करना है और बताना है कि सही कौन सा है एडमिस्टेटिव ब्यहेवियर अजनल इंड्रेस्ट्रियल मैनजमेंट है तो इसके अंदर हमें मेंच अगरम कर रहे हैं जन्रल एंडॉस्ट्रियल मैनेजमेंट तो हम कहेंगे कि पहला जो है एड्मिस्ट्रिटिव बिहेवियर ये फारबर्ट साइमन का बुक हो गया जन्रल एंडॉस्ट्रियल मैनेजमेंट हैंडी फेयॉल का बुक हो गया मैनेजमेंट अंड वर्क का रूतलिस बर्गर डिस्कसन का हो गया और Organization Management ये Chester Bernard का ही है तो तीसरा इसमें सही हो चाहेगा UK की प्रशाशनिक विस्ता के लक्षनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर बताईए UK की नौकरशाही वेबर के मौडल पतादारित है UK की लोक सेवा व्रती का सेवा है इसमें जल्दी प्रवेश होता है और सेवा नित्तक के लिए हर्ताल की अधिकार की मनाई है किन्तु हर्ताल अनुशाशनिक अपराध है सेवा निवरती आयू सत्तर वर्श तक की है तो UK के लिए क्या हो चाहेगा जो D है वो गलत है बाकि तीनों सही है A, B, C समन्वे की निम्ना की तक्निकों पर विचार कीजिए समन्वे संगर्णात्मक तरीके क्रियावीधियों का मानकी करन और सम्मिलन और संगोष्टियां निर्देशन और नियंतरन का अभाव या नहीं होना तो जब समन्वे की बात आती है तो D अपने आप गलत हो जाएगा और इसके अंदर जो आंसर है वो A, B, C हो जाएगा ये किसने कहा? शिक्षा मनो विज्ञान, शिक्षा का विज्ञान है ये अगेन एजुकेशन साइकोलोजी परग्योशन है तो इसका जो आंसर है वो थर्ड है पील बारती सविधान के एकिस अनुचेद द्वारा न्यायलेओं को साधरन नियंतरन के उपाई के रुप में रिट्स जारी करने की शक्ती प्राप्त है रिट्स जारी करने की ये शक्ती है वो अनुचेद 226 226 में प्राप्त है 226 जिन तक ने अपने अध्धिन में पारिस्तिती की उपागम पर बल दिया है ये क्योशन कई बार गुमा गुमा कर पूछा गया है रिक्स आते हैं जब भी एक उलाचिकल अप्रोच की बात होती है कौनसा एक सुमेलित नहीं है देश और उनके सरकार के मुख्या का राच के निवास तो कौनसा इसमें मैच नहीं कर रहा वो हमें बताना है तो ग्रेट बिटेंट, टेन डाउनिंग स्ट्रीट, अमेरिका में वाइट आउस, फ्रॉंस में एलसी, करसवट, क्लू और भारत में दस जनपत तो ये दस जनपत कलत हो जाएगा भारत वालाई शिक्षन आधिकम सामगरी के उप्यों की दिश्टे से एडलर, एडगर, डेल, द्वारा प्राफ्त, अनुबह, शंकू के शिष्ट से तलकी और सोपान के लिए इन में से कौन सा एक शिक्षन से लागुने है ये अगेन जो टीचिंग पर क्यूशन है और इसका जो आंसर है वोगा विशिष्ट से सामान ने निम्न में से किसने नवीन लोग प्रिशाशन की और मुन्नोबुक पर इप्रेक्ष नामक पुस्तक का संपाधन किया तो ये जो बुक थी वो थी फ्रेंक मारी नी की भारत कि सवीधान के नवन में से कि सवीधान नचर्दन द्वारा इक प्राउधान किया गया है कि एक व्यक्ति को दो या अधिक राज्यों का राजशपाल बनाया जा सकता, ये करिशन भी कही वार पूछा जाता है और इसका आंसर जो हो है सब्तम संप्षूजन सेविंध एमिडमेंट जो है वह यह विवस्ता करता है 1946 सेविंध एमिडमेंट पॉस्ट कोउब शब्द में कौन सा सिधन समाईत है इन मैं से तब बताना है कमान, कॉर्डिनेशन, कंट्रोल या कमिनिकेशन तो इन में से कौन सा आएगा, जो second है, coordination, हम जानते हैं कि पोस्ट कॉप में planning, organizing, staffing, directing, coordination, reporting और वर्स्टिंग आता है, तो coordination इसका अंसर होगा, सरकारी कमपनी की प्रमुक विशेष्टा है, सरकारी कमपनी की प्रमुक विशेष्टा कौन सी है, ये कमपनी अनुन के अंतरगत पंजिकरत है, इसके कुल समपति क्यान परसेंट ये अधिक भाग सरकार का होता है, कमपनी अधिनियम द्वारा शाशित होती है, और इसका स्वय इत्तरवे संभिधान संभिधन के बारे में इमने में से कौन सा सई नहीं है बढ़े शहरों में कारिशील विकास प्राधी करणों को भी उप्युक्स नियुक्त संभिधन में सथान दिया गया यह गलत है इनके कारियों के परिगंडना के लिए दो प्रतरक अनुसुचियों का प्रधन के गए विसे तो तीसरा गलत है निञेम नों में से कौंसी एक पत सोपान के विशेष्टा नहीं है पत सोपान हाइरार्छी ये कारिय व्वीजन के साथ अंतनियत है यह त्वरित कारी संपन कराती है, यह प्रत्य विजन का मार्ग प्रतिस्ट करती है, यह संचार का एक चैनल है, तो हम सभी जानते हैं कि जब भी हाइरार्की की बात आती है, तो वहाँ पर काम जो है वो फास्ट नहीं होते है, फास्ट एक्शन वाला गलत हो जाएगा नेक्स्ट है लाखीना का लाखीना एहमद नगर प्रयोग का संबंद किस से है लाखीना एहमद नगर का प्रयोग जिला प्रशाशन में सुधार से है नित्रुत के आकस्मिक्ता सिध्धान्त के प्रतिपादक कौन है आकस्मिक्ता का जो सिध्धान्त है वो किस ने दिया था फ्रेड फिडलर ने भारत की सविदान की किस अनुच्छित के अंतरगत राजी के राजिपाल द्वारा मुख्यमंत्री की न्युक्ति की जाती है अब मुख्य मंत्रे के न्युक्ति वाला आर्टिकल पूछ ले हैं उन्हें 164 शिक्षा में म्रदू सौफ्ट्वेयर टक्नीक का उप्योगे अगेंट टीचिंग रिलेटेड आ गया है तो इसका जो आंसर है वह सतत्त मल्यां कर रहेगा निम्न में से क्या कौन सा सही सुमेलित नहीं होगा मेंगरेकर ट्योरी एक्सेन वाई उसके बाद है हर्जबग द्विगटक का सिधान मैसलो अवशक्ता का पत्सुपान क्रिस अर्गरिस संग्ठानात्मक सस्त का विचार तो फूर्द गलत है इसमें बाकि तीनों सही है निम्न में से कौन सा एक यूग में सही नियामक सेम्ठानात नहीं है तो कोल इंडिया लिमिटेट ऑयल इंडिया लिमिटीट भारत हैवी लेक्ता Limited Oil and Natural Gas Corporation नहीं है वो है Oil India Limited टेक्स ले निमनिमिस से लोक उपकरम विभाग किसके अधीन कारे करता है बहरती उच्च न्याइक सेवा की निक्तियों में सत्य निश्टा औं नितिक्ता को सुनिश्ट करने के लिए भारत की उप्राश्पति की अध्यक्षता में राश्टी न्यायक परिक्षत का गठन किया जाना चाहिए यह सुधार किसने यह जो recommendation है यह किसका था सवीधान के कारिकरण की समिक्षा है तो राश्टी आयोक का जब एक विद्यारती यह teaching का question है इसका answer third रहेगा next रे निम्न में से कौन राजस्थान के छटे राजी वित्यायोक के अध्यक्षे राजस्थान के जो छटा वित्यायोक इसके अध्यक्षे प्रद्युमन सिन और next रे दित्ती प्रिशाश्दिक सुधारायोक दारा नागरिक के अंदित प्रिशाशन में दिये गए सुझाओं पर विचार कीजिए बताइए सही कौन सा है प्रिशाशन के लिए सशक्त रिदिक धाचा कानुनों के क्रियान्मिल के लिए मजबूत सरशनात्मक्तंत संस्थाओं को जीवन तुत्तरदायो जवाद्य बराना शाशन की गणवत्ता तो इसमें जो हो जाएगा चारों ही सही हो जाएगे A, B, C, D आगी की किशन के लिए आप नेक्स्ट वीडियो देखेगा Thank you so much, bye bye